बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी, किसानों के फसले का दाम नहीं मिलना, महिलाएं बहनें सुरक्षित नहीं जैसे कई ज्वलंत मुद्दे होते हुए भी केंद्र और राज्य की सरकार विपक्ष के दलों को तोड़ने और समाज में दरार पैदा करने में लगी हुई है।
सरकार लोकतंत्र और संविधान को खत्म करने पर तुली है। इस सरकार को आम जनता से कोई लेना देना नहीं है। ऐसी गैर जिम्मेदार सरकार को आगामी लोकसभा और विधानसभा चुनाव में घर बैठा दे। बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी, पेट्रोल डीजल की आसमान छूती कीमतें, किसानों की कपास, तुअर, सोयाबीन आदि की गारंटी शुदा कीमतें, वन अधिकार और जमीन का मुद्दा, झुग्गी झोपड़ी धारकों को मालिकाना हक, युवाओं के लिए रोजगार, हिंगना में फैक्ट्रियों का बंद होना और बुटीबोरी औद्योगिक क्षेत्र में मजदूरों को भूखमरी का सामना करना पड़ रहा है। शरद पवार विकास मंच के बैनर तले पूर्व मंत्री रमेशचंद्र बंग, पूर्व विधायक विजय घोडमारे पाटिल, पूर्व विधायक प्रकाश गजभिये के नेतृत्व में निकाले गए मोर्चे को संबोधित करते हुए रमेशचंद्र बंग बोल रहे थे। जनता की विभिन्न मांगों और सवालों को लेकर शरद पवार विकास मंच के बैनर तले हिंगना में आयोजित किया गया। इस अवसर पर हिंगना विधानसभा क्षेत्र के पूर्व विधायक विजय घोडमारे पाटिल, पूर्व विधायक प्रकाश गजभिये ने भी बैठक में बोलते हुए सरकार की आलोचना की, जबकि जिला परिषद के सदस्य दिनेश बंग ने तत्काल मांग उठाई कि सरकार को दिन में किसानों के खेत पंपों के लिए बिजली प्रदान करनी चाहिए। मोर्चे की शुरुआत डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर, अन्ना भाऊ साठे, संत रविदास महाराज की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर तहसील कार्यालय हिंगना में ले जाया गया तथा राज्य के मुख्यमंत्री के नाम से उप विभागीय अधिकारी आकाश अवतारे के माध्यम से मांगों का निवेदन दिया गया। मोर्चे में दिनेश बंग ने बैलगाड़ी का नेतृत्व किया, जहां बैलगाड़ी पर कपास, अरहर के पेड़ और गैस सिलेंडर रखे गए ताकि सरकार का ध्यान इस ओर आकर्षित किया जा सके कि कपास और अरहर की कीमत की गारंटी की जाए और गैस सिलेंडर की कीमत कम की जाए। इस अवसर पर पूर्व मंत्री रमेशचंद्र बंग, पूर्व विधायक विजय घोडमारे, पूर्व विधायक प्रकाश गजभिये, जिला अध्यक्ष राजू राउत, हिंगना विधानसभा अध्यक्ष प्रकाश नागपुरे, जिला जिला परिषद सदस्य दिनेश बंग, पूर्व सभापति उज्ज्वला बोढारे, हिंगना पंचायत समिति के सभापति सुषमा कावले, तालुका अध्यक्ष योगेश सातपुते, nagpur तालुका अध्यक्ष संजय कुंटे, जिपी सदस्य वृंदा नागपुरे, पूर्व जिला परिषद सदस्य रश्मि कोटगुले, पूर्व उपसभापति उमेश राजपूत, शरद पवार विचार मंच के अध्यक्ष सौरभ बंग, कृषि उपज बाजार समिति के अध्यक्ष बबनराव अवाले, वाड़ी नगर परिषद के पूर्व अध्यक्ष प्रेम साड़े, राजेश जायसवाल, सुरेंद्र मोरे, प्रमोद बंग, अमर जैन, संतोष नरवड़े, nagpur पंचायत समिति के पूर्व उपसभापति संजय चिकटे, क्रय विक्रय संघ के अध्यक्ष श्याम बाबू गोमसे, यजेंद्र ठाकुर, रोशन खाड़े, पुरुषोत्तम दखले, लीलाधर दबे, गोवर्धन प्रधान इत्यादि मौजूद रहे। कैमरा पर्सन अजित कुंवर के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।